हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
यह वीडियो एक काल्पनिक खबर पर आधारित है। इसका मकसद केवल हास्य व्यंग्य, स्वस्थ मनोरंजन और राजनीतिक कटाक्ष करना है, किसी की मानहानि करना नहीं।
Mizoram में भी हो रहे हैं चुनाव, Aaj Tak ने किया खुलासा। Aaj Tak के खोजी पत्रकार पवन दीवाना ने खुलासा किया है कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान के अलावा Mizoram में भी चुनाव हो रहे हैं। पवन ने ये पता लगाने के लिए 24 घंटे की कमर तोड़ रिसर्च की है। तब जाकर उसे पता चला कि इस नाम का कोई राज्य भी है और वहां चुनाव भी हो रहे हैं। हालांकि टीवी पर खबर तो चला दी गई, लेकिन Aaj Tak में काम करने वाले पवन के कलीग्स भी उनकी बातों पर यकीन नहीं कर रहे हैं। फिर भी वो डटा हुआ है। पवन ने फेकिंग news को बताया कि मैं सच कह रहा हूँ, वहां भी चुनाव हो रहे हैं। दरअसल कल शाम को मैं नॉर्थ ईस्ट के बारे में कुछ रिसर्च कर रहा था, तभी मुझे पता चला कि Mizoram नाम के एक राज्य में भी चुनाव हो रहे हैं। मुझे तो यकीन ही नहीं हुआ। मैंने तुरंत एडिटर साहब को उसकी जानकारी दी। वे भी ये खुफिया जानकारी सुनकर चौंक पड़े। बाद में यही खबर हमने एक्सक्लूसिव के नाम पर अपने चैनल पर बेच दी। बहुत सारे लोगों ने पसंद की। अब दूसरे चैनल वाले हमसे और ज्यादा जलने लगे हैं। पवन के कलीग संजना कश्यप ने बताया कि मुझे तो इस news पर जरा भी यकीन नहीं हो रहा है। वहां का तो हमने ओपिनियन पोल भी नहीं दिखाया, फिर वहां चुनाव कैसे हो सकता है? अगर इस नाम का राज्य नक्शे में नहीं निकला तो हमें तो माफी मांगनी पड़ जाएगी, कहकर वो डिबेट कराने चली गई। उधर चुनाव आयोग ने भी जांच के आदेश दे दिए हैं कि Mizoram की खबर आखिर दिल्ली तक आई कैसे। एडिटर्स गिल्ड ने भी Aaj Tak को कारण बताओ नोटिस जारी करके पूछा है कि वहां की खबर दिखाने की क्या जरूरत थी।
Mind The News रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।